Hello friends, welcome back. Myself Kriti Verma, welcome to my channel Biology Byte. Previous lecture में हमने पढ़ा था nutrition in amoeba. So our next topic is nutrition in human beings. Human में मोड ऑफ nutrition holozoic होता है। हम जो भी फूड लेते हैं, जैसे फूड में हम प्रोटीन लिए, वो भी हमारे लिए nutrition है, कार्बोहाइड्रेट लिए या फिर फैट लिए, जो कुछ भी लिए फूड में, वो हमारे लिए nutrition होता है। हमारे बॉडी में भी बहुत सारे प्रोसेस होते हैं after taking nutrition, like ingestion, digestion, absorption, assimilation and lastly excretion. तो आइए हम इसे डायग्राम से समझते हैं। So this is a diagram of human digestive system which is also known as alimentary canal. ये ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का डायग्राम है जिसे हम एलिमेंट्री कैनाल भी कहते हैं। आइए हम पढ़ते हैं nutrition in human. Human में होलोजोइक मोड ऑफ nutrition होता है। ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का पहला पार्ट है माउथ। यहाँ है माउथ। ये वाले पार्ट को हम ईसोफेगस कहते हैं। ये स्टमक, लिवर, ये स्टमक के नीचे पेनक्रियास, ये ऊपर वाले स्ट्रक्चर को लार्ज इंटेस्टाइन कहते हैं, अंदर वाले को small intestine and human digestive system का लास्ट पार्ट एनस। पहला डाइजेशन हमारे माउथ से ही स्टार्ट होता है। माउथ में स्टार्च का डाइजेशन होता है। वहाँ एक एंजाइम पाया जाता है माउथ में जो स्टार्च के डाइजेशन में हेल्प करता है। एंजाइम जो होता है बेसिकली रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज़ करता है। यहाँ पे सैलिवरी अमाइलेज एंजाइम पाया जाता है माउथ में जो स्टार्च के डाइजेशन में हेल्प करता है। उसके बाद फूड यहाँ ईसोफेगस में आएगा। ईसोफेगस में फूड का पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है, ऐसे ऐसे मूवमेंट होता है फूड का। क्योंकि यहाँ पे स्मूथ मसल्स पाए जाते हैं इसलिए ईसोफेगस में फूड का पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है और फूड स्टमक की तरफ पुश होता है। फिर यहाँ फूड स्टमक में आएगा। स्टमक में तीन एंजाइम पाए जाते हैं, H C L, pepsin and mucus. H C L जो होगा वो पेप्सिन को एक्टिवेट करेगा। यहाँ पे जो पेप्सिन एंजाइम है वो प्रोटीन का डाइजेशन करता है। पहले एच सी एल पेप्सिन को एक्टिवेट करेगा। जब पेप्सिन एक्टिव फॉर्म में आ जाएगा तो वो प्रोटीन का डाइजेशन करेगा स्टमक में। और जो म्यूकस होता है वो स्टमक का प्रोटेक्शन करता है, क्योंकि यहाँ पे एच सी एल होता है, पूरा एसिडिक मीडियम क्रिएट हुआ रहता है एच सी एल की वजह से, इसलिए वो स्टमक के लेयर को प्रोटेक्ट करता है एच सी एल से म्यूकस।
उसके बाद फूड हमारा पेनक्रियाज में आएगा, बट उससे पहले लिवर से जूस सिक्रीट होता है। जैसे यहाँ पे स्टमक में एचसीएल के कारण जो फूड होता है उसका एसिडिक मीडियम होता है, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए लिवर जो है बाइल जूस सिक्रीट करता है। बाइल जूस फैट का इमल्सिफिकेशन करता है और सेकंड न्यूट्रलाइजेशन करता है। जो एसिडिक यहाँ पे मीडियम होता है उसे मेंटेन करता है, न्यूट्रलाइज करता है। बाइल जूस अल्कलाइन होता है, वो न्यूट्रलाइजेशन का काम करता है एंड इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। उसके बाद यहाँ पे फूड पेनक्रियाज में आएगा। पेनक्रियाज में पेनक्रियाटिक जूस सिक्रीट होता है, जो दो टाइप का पेनक्रियाटिक जूस होता है, ट्रिप्सिन एंड लाइपेज। ट्रिप्सिन जो होता है वो प्रोटीन का डाइजेशन करेगा, ट्रिप्सिन एंजाइम, एंड लाइपेज जो होगा वो फैट का डाइजेशन करेगा। ये डाइजेशन हमारा पेनक्रियाज में होगा। उसके बाद फूड स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा। स्मॉल इंटेस्टाइन में फूड का कम्प्लीटली डाइजेशन होता है। फूड कम्प्लीटली स्मॉल इंटेस्टाइन में डाइजेस्ट करता है। Complete digestion of food are takes place in small intestine. यहाँ पे है large intestine. Basically large intestine का फूड के डाइजेशन में कोई रोल नहीं होता है। लार्ज इंटेस्टाइन में absorption of water and minerals, water और मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन होता है। उसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में फूड का कंप्लीट डाइजेशन होगा। उसके बाद वो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का जो लास्ट पार्ट होता है एनस, उससे बाहर आ जाएगा। इन शॉर्ट, पहला डाइजेशन हमारे माउथ से स्टार्ट होगा। माउथ में स्टार्च का डाइजेशन होता है, उसमें एक एंजाइम हेल्प करता है जिसका नाम है सलिवरी अमाइलेज। उसके बाद फूड यहाँ ईसोफेगस में आएगा। ईसोफेगस में स्मूथ मसल प्रेजेंट होता है, उसके कारण पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है और फूड नीचे की तरफ पुश होता है स्टमक में। स्टमक में HCl, pepsin and mucus present होता है। एचसीएल जो होता है वो पेप्सिन को पहले एक्टिवेट करेगा, उसके बाद पेप्सिन एक्टिवेट होने के बाद एक्टिव फॉर्म में प्रोटीन का डाइजेशन करेगा और म्यूकस जो है वो एचसीएल से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा स्टमक को। यहाँ पे स्टमक में एसिडिक मीडियम होता है, फूड यहाँ पे एसिडिक हो जाता है। फिर उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए लिवर बाइल जूस सिक्रीट करता है जो न्यूट्रलाइजेशन का काम करता है एंड इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। उसके बाद फूड यहाँ पेनक्रियाज में आएगा। पेनक्रियाज में पेनक्रियाटिक जूस सिक्रीट होता है, ट्रिप्सिन एंजाइम प्रोटीन का डाइजेशन करेगा एंड लाइपेज एंजाइम फैट का डाइजेशन करेगा। उसके बाद फूड यहाँ स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा। यहाँ फूड का कंप्लीट डाइजेशन हो जाता है और लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर एंड मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन होता है और फिर जो फूड होगा वो एनस से बाहर आ जाएगा। ये रहा nutrition in human, holozoic nutrition.
यहाँ पे है nutrition in human beings. The human digestive system comprises of alimentary canal and associated digestive gland. Human digestive system में जैसा कि हमने पढ़ा, एक एलिमेंट्री कैनाल होता है और बहुत सारे ग्लैंड्स होते हैं। माउथ में पहले फूड को हम लेंगे, वहाँ पे टीथ जो होता है वो फूड को ग्राइंडिंग या फिर चिविंग का काम करता है। फिर टंग जो होता है वो फूड को टेस्ट करता है और फूड को अंदर सैलो करने में हेल्प करता है। उसके बाद फूड जो होगा वो सेलिवरी ग्लैंड में पहुंचेगा। वहाँ पे सेलिवरी अमाइलेज जो होता है एक एंजाइम, वो स्टार्च का डाइजेशन करेगा। यहाँ आप देखेंगे स्टार्च का डाइजेशन होगा in presence of salivary amylase enzyme. उसके बाद फूड इसोफेगस में पहुंचेगा। Taking food from mouth to stomach by peristaltic movement. Food जो होगा वो स्टमक की तरफ पुश होगा पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट की वजह से, because oesophagus में स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होता है। उसके बाद स्टमक में तीन एंजाइम या फिर उसे गैस्ट्रिक जूस कह सकते हैं वो पाया जाता है। पहला है pepsin, second H C L and mucus. H C L जो होता है वो एसिडिक मीडियम बनाता है स्टमक में एंड पेप्सिन को एक्टिवेट करता है। फिर पेप्सिन जो होता है एक्टिवेट होने के बाद प्रोटीन का डाइजेशन करेगा और स्टमक में एच सी एल प्रेजेंट होता है, उसके कारण यहाँ पे म्यूकस होता है जो स्टमक के इनर लाइनिंग को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। उसके बाद फूड स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा। स्मॉल इंटेस्टाइन में फूड का कंप्लीट डाइजेशन होता है। यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन होगा तो हमें ग्लूकोज मिलेगा, फैट का डाइजेशन होगा तो फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल मिलेगा एंड प्रोटीन का डाइजेशन होगा तो हमें अमाइनो एसिड मिलेगा। स्मॉल इंटेस्टाइन के इनर लेयर में एक विलाई प्रेजेंट होता है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है, प्रोजेक्शन होता है, जिसे हम विलाई कहते हैं। विलाई जो होता है ब्लड में फूड के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। उसके बाद लीवर जो होता है वो बाइल जूस सिक्रीट करता है जो न्यूट्रलाइजेशन को मेंटेन रखता है। यहाँ पे इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट होता है, जो लार्ज फैट मॉलिक्यूल्स होते हैं। यहाँ आप देखेंगे यहाँ जो लार्ज फैट मॉलिक्यूल्स होते हैं वो स्मॉल फैट मॉलिक्यूल्स में स्प्लिट कर जाते हैं। यहाँ पे इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट होता है एंड न्यूट्रलाइजेशन को मेंटेन करता है बाइल जूस। उसके बाद पैनक्रियाज में ट्रिप्सिन एंड लाइपेज पाया जाता है। ट्रिप्सिन जो होता है वो प्रोटीन का डाइजेशन करेगा एंड लाइपेज जो होगा वो फैट का डाइजेशन करेगा।
उसके बाद यहाँ लार्ज इंटेस्टाइन में फूड का कोई डाइजेशन नहीं होता है। लार्ज इंटेस्टाइन का फूड के डाइजेशन में कोई रोल नहीं होता है। Absorb excess of water, water को एब्जॉर्ब करता है लार्ज इंटेस्टाइन एंड मिनरल्स को भी। वाटर एंड मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन होता है लार्ज इंटेस्टाइन में। The rest of the material is removed from the body via the anus. और जो भी वेस्ट मटेरियल होता है वो एनस से एक्सक्रीट हो जाता है, जिसे इजेशन भी कहते हैं। तो ये रहा nutrition in human और होलोजोइक nutrition in human. अगर आपको अभी भी इस टॉपिक में कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के भेजें। And if you have not subscribed my channel then please subscribe and share with your friends. Thank you.